किसान वीरों, धान की बालियाँ निकलते समय आखिरी पानी कब तक लगाना है, कितना लगाना है और पानी कब बंद करना है, आखिरी पानी लगाते समय कौन-कौन सी बातों का ध्यान रखना है जिससे बालियों में दाना अच्छे से भराव कर सके और दाना खाली भी ना रहे, काले दाने की दिक्कत भी ना आए और हमारी फसल का उत्पादन ज़्यादा से ज़्यादा हो सके। तो किसान वीरों, ऐसी जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए जिससे आपको हर एक फसल के बारे में सही टाइम पे सही जानकारी मिलती रहे। तो सबसे पहले हमें यह ध्यान रखना है कि धान की फसल में हल्का पानी पैनिकल इनिशिएशन स्टेज से फ्लावरिंग स्टेज तक, मतलब गोब की अवस्था से बालियाँ निकलने के बाद जब दानों में दूध भरता है तो इस समय तक खेत में हल्का पानी देना बहुत ही जरूरी होता है, क्योंकि यही सबसे सेंसिटिव स्टेज होती है जो हमारी फसल की पैदावार डिसाइड करती है। और उसके बाद हमें खेत में नमी या पानी तब तक रखना है जब तक बालियाँ नीचे लटक जाएँ और दाने 60 से 70% तक पक जाएँ, तब तक हमें हल्का पानी या खेत में नमी बनाकर रखना है। और बात आती है कि हमें पानी लगाना कैसे, तो हमें बालियाँ निकलने के बाद हमेशा हल्का पानी लगाना है और नमी बनाए रखना है। और जब दोबारा पानी देना है तो खेत को हवा लगवा के ही हल्का पानी देना है। तो इस तरीके से हमें अपनी फसल में वाटर मैनेजमेंट करना है, क्योंकि अगर बालियाँ निकलने के बाद खेत में नमी या पानी नहीं होता है तो दाना भरने से पहले ही दाने सूख जाते हैं और दानों का रंग भी काला हो जाता है। और इसलिए कहते हैं कि अगर पिछेती धान की फसल है जो अभी गोब में है या बालियाँ निकल रही हैं तो उन खेतों में अपने एरिया के हिसाब से पर्याप्त नमी बनाकर रखें। और अगर रतीले खेत हैं तो रतीले खेतों में पानी सूखने से पहले ही पानी लगा देना है। और पानी लगाने में कोई दिक्कत ना आए या पानी लगाने में कोई साधन ना हो तो फसल में नमी बनाकर रखना बहुत ही जरूरी होता है। और बात आती है कि हमें अपने खेत में पानी बंद कब करना है, तो बालियों में दाने बिल्कुल बढ़िया तरीके से भर जाएं, बालियां नीचे लटक जाएं और दाने 60 से 70% तक पक जाएं, तो फिर हमारे खेत में इतनी ज़्यादा जरूरत नहीं रहती है पानी लगाने की, केवल नमी को बनाकर ही रखना है। और अगर फिर भी पानी लगाने की जरूरत पड़े तो मौसम को देखकर ही पानी लगाना है, क्योंकि आजकल बारिश का मौसम चल रहा है और अगर खेत में लंबे समय तक पानी रुका रहे या लंबे समय तक नमी बनी रहे तो भी खेत को नुकसान होने के चांस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। इसलिए वाटर मैनेजमेंट बहुत ही जरूरी होता है। आप अपने खेत के हिसाब से चेक कर सकते हो कि कब और कितना पानी देना है। और इसके अलावा धान की कटाई के 12 से 15 दिन पहले तक अपनी जमीन के हिसाब से पानी बंद कर देना है, जिससे अगली फसल की बुआई के लिए अलग से पानी ना लगाना पड़े और खेत में बढ़िया तरीके से नमी बनी रहे और हमारी अगली फसल लेट भी ना हो सके। इसलिए हमारे किसान भाइयों को सलाह दी जाती है कि धान की फसल में बालियां निकलने के बाद उचित नमी बनाकर रखना बहुत ही जरूरी होता है। बाकी किसान भाइयों, आप भी अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर कीजिए जिससे हमारे नए किसान भाइयों को हेल्प मिलती रहे। धन्यवाद।